नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Saraswati classes and shorthand में। आज का वीडियो 16 मार्च की इवनिंग की शिफ्ट में जो Stenographer का एग्ज़ाम हुआ था वो पेपर लेके आया हूँ आपके लिए, और ये अभी तक की तीनों शिफ्टों में सबसे टफ पेपर में से एक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। पहला प्रश्न है, संचार में शोर का मतलब क्या होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा संचार प्रक्रिया में बाधा। संचार में क्या होता है कि जब शोर का मतलब होता है डिस्टॉर्शन से, ठीक है। यूनिकोड फॉन्ट के फ़ायदे क्या हैं? तो यूनिकोड फॉन्ट में क्या होता है, सभी अद्यतन प्रचारण प्रणालियों में पठनीय है, ऑनलाइन व ऑफलाइन के लिए प्रयोग में सुविधा हो जाती है और मानक कुंजी पटल में टंकण की सुविधा होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, उपरोक्त सभी। इसके बाद हमारे पास तीसरा प्रश्न है, नमकीन शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो नमकीन शब्द में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? नमकीन शब्द में हो जाएगा इन प्रत्यय, आंसर सी। उसके बाद चौथा प्रश्न है, सही वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो इसमें सही वर्तनी हो जाएगी बी वाली, आशीर्वाद। प्रश्न नंबर पाँच है, ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ है। तो ईद का चांद होने का मतलब होता है बहुत दिनों बाद दिखाई देना, तो आंसर हो जाएगा डी। उधो तुम हो अति बड़ भागी, यह पंक्ति किसकी है? तो यह पंक्ति है सूरदास की, आंसर हो जाएगा ए। प्रश्न नंबर सात है, भारतीय संघ की राजभाषा कौन सी है? तो भारतीय संघ की राजभाषा आप लोग जानते हैं हिंदी है। घड़ा शब्द का तत्सम क्या हो जाएगा? घट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं आपका नौवां प्रश्न पे, जानकी मंगल के कवि कौन है? तो जानकी मंगल तुलसीदास जी की रचना है, आंसर हो जाएगा डी। भक्तिन के रचनाकार कौन है? तो भक्तिन के रचनाकार हैं महादेवी वर्मा, और ये प्रश्न एक दो बार रिपीट भी हुआ है इसी दूसरी शिफ्ट में। उसके बाद है प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह है, प्रेमचंद के फटे जूते किसकी है? हरिशंकर परसाई की। उसके बाद है बारह बारह प्रश्न है, सूरज पूरब से उगता है, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो यह है विधानवाचक वाक्य, जिसमें जो है नेचुरल चीज़ें जिसमें दिखाई देती हैं वहाँ पे विधानवाचक वाक्य होता है। उसके बाद है आपका तेरह प्रश्न, एक कहानी यह भी के रचनाकार कौन है? तो एक कहानी यह भी के रचनाकार हैं मन्नू भंडारी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आने वाले एग्जाम के लिए। अवधी बोली किस राज्य में बोली जाती है? तो अवधी बोली किस राज्य में बोली जाती है? तो अवधी बोली बोली जाती है उत्तर प्रदेश में। पश्चिमी हिंदी की, पूर्वी हिंदी की भाषा है। अब अवधी हो गया, बघेली हो गया और छत्तीसगढ़ी हो गया, तो उत्तर प्रदेश में बोला जाता है। हिंदी भाषा से संबंधित जितनी भी बोलियां हैं और उनकी उपभाषाओं की एक ट्रिक बनाई गई है, मैंने चैनल पे अपलोड की है, तो आप लोग देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। इनमें से सबसे पुरानी भाषा कौन सी है? तो सभी जानते हैं कि सबसे पुरानी भाषा संस्कृत है, इसी को भाषाओं की जननी कहा जाता है। उसके बाद है सोलह प्रश्न, सहयोग शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो सहयोग शब्द में हो जाएगा उपसर्ग सह, आंसर हो जाएगा ए। प्रश्न नंबर सत्रह हो जाएगा आपका, संपादक किसे कहते हैं? तो संपादक किसे कहते हैं? जो त्रुटि रहित जो त्रुटि होती है उसको काट करके जो छांटने का काम करता है वो संपादक होता है, एडिटर कुल मिला के इंग्लिश में बोले तो एडिटर, जिसका काम होता है एडिट करने का। ये वाला मैंने पहले वाले वीडियो में भी आपको बताया था। अठारहवां प्रश्न देखते हैं, अपने मित्रों बंधुओं को लिखे जाने वाले पत्र किस प्रकार के होते हैं? तो ये अनौपचारिक पत्र होते हैं। आंसर हो जाएगा आपका बी। प्रश्न नंबर उन्नीस है, कंठ काव्य, कंठ व्यंजन किसे कहेंगे? तो जो कंठ क्या हो जाएगा, ग हो जाएगा। आंसर हो जाएगा आपका ए। उसके बाद है बीसवां प्रश्न, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन, वह नौसिखिया था, किसकी रचना है? अब ये रचना नहीं, ये किसी रचना से उठा करके लिया गया है, तो मंगलेश डबराल जी की रचना है और इसका आंसर हो जाएगा ए। उसके बाद आ जाता है रीजनिंग का सेक्शन। रीजनिंग का सेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद हम सीधे देखेंगे तीसरा वाला सेक्शन, जनरल स्टडी वाला। तो जनरल स्टडी वाला है हमारे पास, यहाँ से शुरू हो जाएगा जनरल नॉलेज वाला। तो जनरल नॉलेज वाला देखते हैं। पहला प्रश्न है, सीमांत गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो सभी जानते हैं कि सीमांत गांधी के रूप में खान अब्दुल गफार खान को जाना जाता है। प्रश्न नंबर दो है, भारतीय योजना के वास्तुकार के रूप में किसे जाना जाता है? तो भारतीय योजना के वास्तुकार के रूप में जाना जाता है पीसी महालनोबिस को, जिनको प्रशांत चंद महालनोबिस के नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न नंबर तीन है, नेपोलियन बोनापार्ट की हार के पश्चात निम्नलिखित में से कौन सी संधि हुई थी? तो वियना की संधि हुई थी नेपोलियन की हार के बाद। उसके बाद चौथा प्रश्न है, कांस्य प्रतिमा बनाने में निम्न में से किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? तो पिघला हुआ मोम, इस तकनीक का यूज किया जाता है। प्रश्न नंबर पाँच हो जाएगा आपका, पूर्वी प्रशांत, पूर्वी हिंद महासागर क्षेत्र में, पूर्वी हिंद महासागर क्षेत्र आईओआर में निम्नलिखित में से किस देश ने भारत के साथ 2020 में पैसेज एक्सरसाइज आयोजित किया था? तो रशिया ने किया था, और रशिया से कुछ समय पहले अमेरिका ने भी किया था, लेकिन इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रशिया। निम्नलिखित किस स्वतंत्रता सेनानी ने हजार का अभियान, ठीक है, तो किस स्वतंत्रता सेनानी ने हजार का अभियान किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, जुजप्पे गारीबाल्डी। उसके बाद आ जाएगा आपका प्रश्न नंबर सात, महामंदी का वर्ष कब शुरू हुआ? तो महामंदी का वर्ष कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ उनतीस में देश में आर्थिक मंदी आई थी, देश में नहीं पूरे विश्व में आर्थिक मंदी आई थी, तो इसे महामंदी का ईयर भी कहते हैं। उसके बाद है, निम्नलिखित में से किस खेती, किसकी खेती गौंड जनजाति द्वारा किया जाता है? तो गौंड जनजाति द्वारा किया जाता है शिफ्टिंग जो खेती होती है, स्थानांतरित कृषि, वो की जाती है। उसके बाद आते हैं आपके नौवें प्रश्न पे। नौवां प्रश्न है, देसी प्रेस अभियान, देसी प्रेस अधिनियम कब पारित हुआ था? तो देसी प्रेस अधिनियम का मतलब हो गया वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से, और ये हुआ था 1878 में। बायोस का पूरा नाम क्या है? तो बायोस का पूरा नाम होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। इसका आंसर हो जाएगा डी। आते हैं प्रश्न नंबर 11 पे।
भारत का विभाजन निम्न में से किस सिद्धांत का परिणाम था? तो भारत का विभाजन का जो थ्योरी थी वो टू नेशन थ्योरी थी, लेकिन यहाँ पे देखिए काफ़ी कंफ्यूजिंग आंसर दिए थे, धार्मिक विभाजन भी दिया था। हालांकि भारत और पाकिस्तान के बीच जो विभाजन हुआ था वो धर्म का आधार उसमें इम्पोर्टेंट था, लेकिन जो थ्योरी थी वो टू ने, टू नेशन थ्योरी थी, यानी कि द्विराष्ट्र सिद्धांत। आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे, प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो अल्फ्रेड मार्शल इसके हैं, तो आंसर हो जाएगा ए। आते हैं प्रश्न नंबर तेरह पे, ग्रामीण बैंक ऑफ बांग्लादेश के संस्थापक कौन थे? तो ग्रामीण बैंक ऑफ बांग्लादेश के संस्थापक हैं मोहम्मद यूनुस, आंसर हो जाएगा डी। भारतीय संसद द्वारा औद्योगिक नीति संकल्प कब अपनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा 1956, यानी कि ऑप्शन सी। उसके बाद आते हैं पंद्रहवें प्रश्न पे, किस मंत्रालय के अधीन राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन कार्य करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी कि सांख्यिकी योजना और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अंडर में। निम्नलिखित में से कौन सी संधि गैर परमाणु हथियार वाले देशों को परमाणु अस्त्रों का, परमाणु हथियारों का प्रयोग करने से रोकती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा परमाणु अप्रसार संधि। ठीक है, तो इसका आंसर होगा ए। प्रश्न नंबर सत्रह पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है कोबोल, बाकी तीनों ऑपरेटिंग सिस्टम हैं, कोबोल कंप्यूटर की एक भाषा होती है। उसके बाद आते हैं अठारहवें प्रश्न पे। अठारह प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी रिपोर्ट यूएनडीपी द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो यूएनडीपी द्वारा जो प्रकाशित की जाती है वो है ह्यूमन डेवलप, डेवलपमेंट इंडेक्स। इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी कि मानव विकास सूचकांक। निम्नलिखित में से भारत के लिए एक मानक याम्योत्तर कौन सी है? तो साढ़े बयासी डिग्री उत्तरी देशांतर हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद आते हैं प्रश्न नंबर बीस पे, महामारी के पश्चात विश्व में भारतीय शहर रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की गई? तो ये की गई विश्व आर्थिक मंच द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमी फोरम के द्वारा। इसके बाद इक्कीसवें प्रश्न पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक हिमालयन यू ट्री से निकाला जाता है? तो इसका आंसर था टैक्सोल, ऑप्शन सी। बाईसवां प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वर्ष में स्वतंत्रता के लिए यूनानी ग्रीक संघर्ष शुरू हुआ था? तो ग्रीक संघर्ष शुरू हुआ था 1821 में, आंसर हो जाएगा C. Long walk to freedom की एक आत्मकथा है, तो किसकी आत्मकथा थी long walk to freedom? Answer हो जाएगा नेल्सन मंडेला, ऑप्शन ए।
भारत के साथ उन्नीस सौ सैंतालीस में गतिरोध समझौता किसके द्वारा जो सिग्नेचर किया गया था स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट पे, तो वो किया गया था हैदराबाद के निज़ाम द्वारा। हैदराबाद के निज़ाम ने ती, दो तीन बार इसको वापस किया और फाइनली 1947 में इसको एक्सेप्ट कर लिया था। हिमानी मिट्टी यानी कि जिसे कहते हैं ग्लेशियर क्ले, ग्लेशियर क्ले का घना निक्षेप करेवा कहाँ पाया जाता है? तो करेवा पाया जाता है कश्मीर में। उसके बाद आते हैं आपका बेसिक का पूर्ण रूप क्या है? तो जो बेसिक है ये कंप्यूटर की जो बिगिनर्स हैं उनको उनको सीखने के लिए होती है, तो इसका आंसर ही हो जाएगा आपका beginners all purpose symbolic instruction, answer हो जाएगा सी। किसे पुरानी जलोढ़ मृदा के रूप में जाना जाता है? तो पुरानी जो जलोढ़ जलोढ़ मिट्टी होगी उसको बोला जाता है बांगर, और जो नई जलोढ़ मिट्टी होती है उसको कहते हैं खादर। तो आंसर हो जाएगा आपका डी। प्रश्न नंबर 28 देखिए, निम्नलिखित में से किस संगठन, निम्नलिखित में से किस संगठन ने 1 जनवरी 2021 को अपना तिरसठवां स्थापना दिवस मनाया? तो किसने मनाया? डीआरडीओ ने मनाया अपना, ठीक है, डीआरडीओ 58 में इसकी स्थापना हुई थी। द्वितीय विश्व युद्ध के अंत में महाशक्तियों के रूप में उभरे हुए देश कौन थे? तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूएसए और यूएसएसआर दो अलग-अलग गुटों में विभाजित हो गए थे और दोनों महाशक्तियां बन गई थी। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया था? तो प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था 1973, यानी कि आंसर हो जाएगा सी। निम्नलिखित में किस स्थान को गढ़वाल की रानी कहा जाता है? काफ़ी नया क्वेश्चन था, तो आंसर था इसका नीलकंठ, ऑप्शन सी। मनेरी बांध का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? तो आंसर हो जाएगा भागीरथी पे। आते हैं उत्तराखंड के प्रश्न नंबर तीन पे। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में समग्र शहरीकरण की दर कितनी थी? तो 30.2% शहरीकरण की दर थी। उत्तराखंड राज्य सरकार ने हाल ही में निम्नलिखित में किस स्थान पर उत्तराखंड हेलीकॉप्टर समिट किया था? सॉरी, उत्तराखंड राज्य ने हाल ही में निम्नलिखित में किस स्थान पर उत्तराखंड वेलनेस समिट 2020 किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, नई दिल्ली में। इसके बाद आते हैं हम प्रश्न नंबर पाँच पे। प्रश्न नंबर पाँच है, उत्तराखंड का पहला मेगा फूड पार्क निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? तो ये कहाँ पे स्थित है? आंसर बी हो जाएगा हरिद्वार में। निम्नलिखित में से कौन सा लोक संगीत उत्तराखंड का है? तो झोड़ा नृत्य और संगीत उत्तराखंड में किया जाता है। इसके बाद आ जाएगा आपका प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात है, निम्नलिखित में किस त्योहार के किस त्योहार के मामले में उत्तराखंड उच्च न्यायालय ने हस्तक्षेप किया और उसमें जो पत्थर वत्थर फेंकने की प्रथा थी वो समाप्त कराई? तो आंसर हो जाएगा देवी धुरा।
सहस्त्रताल झील ग्लेशियर के पश्चिम छोर पर स्थित है। तो किस ग्लेशियर के पश्चिम में है? तो खतलिंग ग्लेशियर के पश्चिम में है। हालांकि यहाँ पे और भी ऑप्शन दिए गए थे, बंदरपूंछ, गंगोत्री और डोकरी। इसके बाद आ जाता है आपका नौवां प्रश्न, निम्नलिखित में किस वर्ष चमोली में भूकंप आया था? तो चमोली भूकंप काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 1919 में आया था और दूसरे वाले में उत्तरकाशी का भूकंप पूछा गया था। एक बार एक सेट में मालपा भूकंप पूछा गया था। निम्नलिखित में कौन सा शिखर पर्वत उत्तराखंड में स्थित है? तो नीलकंठ पर्वत है उत्तराखंड में स्थित, इसका आंसर हो जाएगा डी। इसके बाद आते हैं आपका ग्यारहवें प्रश्न पे, उत्तराखंड दिवस किस वर्ष मनाया, उत्तराखंड दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 9 नवंबर, यानी कि डी। इसके बाद आते हैं बारहवें प्रश्न पे, हाल ही में उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किन्होंने शपथ ली है? तो इसका आंसर हो जाएगा आर एस चौहान। प्रश्न नंबर तेरह पे आते हैं, निम्नलिखित में से किस शहर में राष्ट्रीय भारतीय सैन्य कॉलेज आर I am S स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, यानी कि देहरादून में। इसके बाद आते हैं हम चौदहवें प्रश्न पे, वृक्षारोपण, वर्षा जल संरक्षण आदि के लिए कैंपा योजना के तहत उत्तराखंड बजट 2020-21 में कितना प्रावधान किया गया? तो इसका आंसर था 215, यानी कि डी। उसके बाद है आपका पंद्रहवां क्वेश्चन, पहाड़ी राज्यों में कारोबार में सुगमता, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? तो यहाँ पर पहला दिया है, हालांकि कहीं-कहीं तीसरा स्थान भी इसका हमें देखने को मिला है। इसके बाद आते हैं सोलहवें प्रश्न पे, नंद प्रयाग में अलकनंदा किस नदी से मिलती है? तो बहुत ही सामान्य क्वेश्चन था, आंसर हो जाएगा नंदाकिनी। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान के निम्नलिखित में से किस जिले में अवस्थित है? तो आंसर हो जाएगा देहरादून। काफ़ी सरल क्वेश्चन था ये भी। इसके बाद आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे, उत्तराखंड में गर्मी के मौसम को स्थानीय भाषा में क्या किस नाम से जाना जाता है? तो इसको बोला जाता है गर्मी को रूढ़ी बोला जाता है। उसके बाद आते हैं उन्नीसवें प्रश्न पे, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में उत्तराखंड की जनसंख्या का कितना परसेंट है? तो जीरो पॉइंट एट फोर परसेंट है उत्तराखंड की जनसंख्या। बिरादरी पंचायत किस जनजाति का राजनीतिक संगठन है? तो बिरादरी पंचायत है जो है ये है बोक्सा का। यहाँ पे गलत ऑप्शन दिया है, थारो ऑप्शन दिया है, जबकि आंसर हो जाएगा डी बोक्सा। निम्नलिखित में से किस जिले में किस जिले में देवभूमि मोम संग्रहालय स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि देहरादून में। इसके बाद आते हैं प्रश्न नंबर 22 पे, कुमाऊं परिषद का दूसरा सत्र कब आयोजित किया गया? तो सीधे सीधी बात थी कि कुमाऊं कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कहाँ हुआ? तो हल्द्वानी में हुआ। इसका आंसर हो जाएगा ए। निम्नलिखित में कौन सा पंच केदार का हिस्सा नहीं है? तो आप जानते हैं कि बाजन बैजनाथ नहीं है, रुद्रनाथ है, कल्पनाथ है, तुंगनाथ है। उसके बाद आते हैं आपके चौबीसवें प्रश्न पे। निम्नलिखित शासकों में कौन किसी साम्राज्य के भीतर क्षेत्र पर विभिन्न रियासतों को एकजुट करने और मजबूत करने में सफल रहा और उसका साम्राज्य गढ़वाल के नाम से जाना जाने लगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, अजय पाल। आते हैं पच्चीसवें प्रश्न पे। भारत की जनगणना के अनुसार 2011 में उत्तराखंड का ग्रामीण लिंगानुपात कितना था? तो उत्तराखंड का ग्रामीण लिंगानुपात है एक हज़ार, यानी कि सात जिलों में एक हज़ार से ऊपर है ग्रामीण जिलों में। इसके बाद हम देखते हैं प्रश्न नंबर छब्बीस। निम्नलिखित में कौन सा संरक्षित क्षेत्र उत्तराखंड का पहला रामसर स्थल बन गया है? तो ये हुआ आपका आसन पहला वाला ए आंसर। उत्तराखंड का राज्य पशु क्या है? कॉमन क्वेश्चन था, कस्तूरी मृग। बाणासुर किले का नाम एक राक्षस के नाम पे था, तो आंसर हो जाएगा बी। उसके बाद आते हैं उनतीसवें प्रश्न पे। उत्तराखंड में निम्नलिखित में कौन सा दर्रा है? तो ये भी कॉमन क्वेश्चन हो गया, माना दर्रा हो गया। टपकेश्वर मेला किस नदी के तट पे लगता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, टोंस नदी के तट पे। उसके बाद आते हैं इकतीसवें प्रश्न पे। उत्तराखंड में वार्षिक स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2011-12 के अनुसार निम्नलिखित में किस जिले में सर्वोच्च लिंगानुपात है? तो ये है वार्षिक स्वास्थ्य सर्वेक्षण की रिपोर्ट, तो इसमें टिहरी सबसे आगे है, जबकि मैक्सिमम लोगों ने अल्मोड़ा किया जो गलत था। चट्टानों के शिवालिक पारिस्थितिकी तंत्र के युग को कहा जाता है, तो स्तनधारियों का युग कहा जाता है, आंसर हो जाएगा सी। निम्नलिखित में से किस वर्ष कुमाऊं में कांग्रेस पार्टी की एक विंग स्थापित की गई? तो कांग्रेस पार्टी की एक विंग स्थापित की गई, कुल मिला के कहने का मतलब था अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो आंसर हो जाएगा 1912। निम्न में से उत्तराखंड का कौन सा जिला नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है? तो आंसर था पिथौरागढ़, बहुत आसान क्वेश्चन है ये भी। उत्तराखंड में प्राथमिक स्तर पर शिक्षकों की कमी को पूरा करने के लिए कौन सी योजना चलाई गई? तो शिक्षा मित्र, इसका ऑप्शन हो जाएगा सी सही। इसके बाद आते हैं उत्तराखंड द्वारा पहली बार निम्नलिखित में किस जिले में हेलीकॉप्टर समिट किया गया था? तो हेलीकॉप्टर शिखर सम्मेलन किया गया आपका देहरादून में। इसके बाद आ जाएगा निम्नलिखित में से किस कत्यूरी राजा ने बैजनाथ के तीर्थ स्थल का निर्माण किया? तो आंसर था भूदेव। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार उत्तराखंड में निम्नलिखित में किस जिले में सर्वाधिक वन प्रतिशत था? तो इसका आंसर हो जाएगा नैनीताल।
उसके बाद है उत्तराखंड राज्य का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो उत्तराखंड राज्य का भौगोलिक क्षेत्रफल है पाँच हज़ार तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर। अंतिम क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन अकादमी किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। तो ये था हमारा क्वेश्चन। कैसे लगा आपको वीडियो? वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके बाद हम uttrakhand group c में अभी तक जितने भी पेपर हुए हैं सभी का वीडियो लेके आने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।